नमस्कार, वीटी LIVE में आपका स्वागत है। आज की प्रदेश की चार बड़ी खबरों के साथ हाजिर हुए हैं। पहली खबर की बात करते हैं जो कि Madhya Pradesh टेंथ बोर्ड के रिजल्ट से जुड़ी हुई है। आज दसवीं का रिजल्ट आ गया है एमपी बोर्ड का। स्कूल शिक्षा मंत्री और सामान्य प्रशासन राज्य मंत्री इंदर सिंह परमार ने सिंगल क्लिक के माध्यम से आज दसवीं का रिजल्ट घोषित किया है और पहली बार ऐसा हुआ है कि दसवीं में एक भी विद्यार्थी फेल नहीं हुआ है। साढ़े दस लाख स्टूडेंट्स ने इसमें परीक्षा दी, जिसमें तीन लाख छप्पन हजार पाँच सौ बयासी जो विद्यार्थी यानी 39 परसेंट विद्यार्थी हैं जो फर्स्ट डिवीजन से पास हुए हैं। इसके बाद तीन लाख संतानवे हजार सात सौ बासठ सेकेंड डिवीजन और पंद्रह हजार आठ सौ इकहत्तर विद्यार्थी थर्ड डिवीजन से पास हुए हैं। जो भी बच्चे अपने रिजल्ट से संतुष्ट नहीं हैं, आगे एक विशेष परीक्षा आयोजित की जाएगी जिसमें वह शामिल हो सकते हैं और ये विशेष परीक्षा 1 से 25 सितंबर के बीच आयोजित की जाएगी। पहली बार होगा कि दसवीं के रिजल्ट में 100% छात्र पास हुए हैं और पिछले साल दसवीं बोर्ड की राज्य स्तरीय मेरिट सूची में टॉप 10 स्थानों में 360 बच्चों ने जगह बनाई थी। इसमें भोपाल के 17 बच्चे शामिल थे। तो आज दसवीं एमपी बोर्ड का रिजल्ट आ गया है। 10 लाख स्टूडेंट्स इसमें शामिल हुए थे और एक भी विद्यार्थी फेल नहीं हुआ है। हमारी प्रदेश की दूसरी बड़ी खबर की बात करते हैं। Madhya Pradesh की राजनीति में गहमा-गहमी का माहौल बना रहता है, आरोप प्रत्यारोप जारी रहता है। अपने बयानों को लेकर सुर्खियों में रहने वाले Madhya Pradesh के पूर्व मुख्यमंत्री दिग्विजय सिंह पर अब आ, अब उनके खिलाफ मोर्चा खोला गया है। अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी के सदस्य और महाराष्ट्र के वरिष्ठ नेता विश्वबंधु राय ने मुख्यमंत्री, पूर्व मुख्यमंत्री और राज्यसभा सांसद दिग्विजय सिंह के खिलाफ आ, सोनिया गांधी को चिट्ठी लिखी है। उन्होंने चिट्ठी में कहा है कि दिग्विजय सिंह की जुबान पर रोक लगाई जाए। उनके अनर्गल बयानों के कारण कांग्रेस लगातार पिछड़ती जा रही है, कहना है वरिष्ठ नेता विश्वबंधु राय का। उन्होंने कहा कि यह हिंदुओं को अपमानित करने वाले बयान देते हैं जिससे वो कांग्रेस पार्टी से दूर होते जा रहे हैं। चिट्ठी में उन्होंने ये लिखा है कि उनके जुबान पर ल, लगाम लगानी चाहिए, जुबान पर लगाम लगाने की मांग उन्होंने अपनी चिट्ठी के माध्यम से की है। आरोप लगाया है कि Madhya Pradesh में कमलनाथ सरकार गिराने में भी दिग्विजय सिंह की भूमिका रही, लिहाजा इनकी भूमिका की जांच होनी चाहिए। विश्वबंधु राय ने कहा है कि दिग्विजय सिंह जहां-जहां रहे हैं पार्टी को नुकसान हुआ है, अभी जिस राज्य में है वहां पर भी पार्टी को नुकसान हो रहा है। इसके पलटवार में दिग्विजय सिंह ने वरिष्ठ नेता विश्वबंधु राय को पहचानने से इनकार कर दिया। मीडिया कर्मियों ने उनसे इस पूरे मसले पर सवाल पूछा तो उनका सिर्फ इतना कहना था कि विश्वबंधु राय कौन है। उन्होंने पहचानने से इनकार कर दिया। ये पत्र विश्वबंधु राय ने सोनिया गांधी को लिखा है और इसके बाद बीजेपी ने भी कांग्रेस को घेरा है। Madhya Pradesh के गृह मंत्री नरोत्तम मिश्रा ने कहा कि दिग्विजय सिंह की असलियत उनकी ही पार्टी के नेता उमंग सिंघार और कमलनाथ जैसे नेता पहले ही खोल चुके हैं। गृह मंत्री नरोत्तम मिश्रा ने कहा कि पूर्व मंत्री उमंग सिंघार के आरोपों का खंडन अब तक किसी ने नहीं किया। उन्होंने साफ तौर पर यह कहा है कि अब तो सोनिया गांधी दिग्विजय सिंह की हकीकत समझें। लगातार अपने बयानों को लेकर दिग्विजय सिंह सुर्खियों में रहते हैं और लगातार उनके बयान सामने आते हैं। अब जो उनके ऊपर उनके खिलाफ मोर्चा खोला गया है तो इसके पलटवार में दिग्विजय सिंह ने वरिष्ठ नेता विश्वबंधु राय को पहचानने से इनकार कर दिया है। देखना होगा कि यह मसला कहां तक जाता है और इस पर क्या प्रतिक्रिया आती है। बढ़ते हैं हमारी तीसरी खबर की ओर। जनसंख्या नियंत्रण कानून जो चर्चा में है, उत्तर प्रदेश की योगी सरकार इस कानून को लाने जा रही है और इस बीच Madhya Pradesh में भी चर्चाएं काफी तेज हो गई हैं। इस बीच Madhya Pradesh की ग्वालियर हाईकोर्ट की डबल बेंच ने इस जनसंख्या से जुड़ा हुआ ही एक मसला सामने आया, एक फैसला सुनाया है ग्वालियर हाईकोर्ट ने। और ग्वालियर हाईकोर्ट की बेंच द्वारा लिया गया ये फैसला प्रदेश में काफी ज्यादा चर्चित है। ग्वालियर हाईकोर्ट ने नौकरी में नौकरी से अयोग्य करार दिए गए सहायक बीज प्रमाणन अधिकारी की अपील को खारिज किया है। नौकरी के दौरान तीसरा बच्चा होने पर सहायक बीज प्रमाणन अधिकारी को सरकारी सेवा में अयोग्य करार दिया गया। इस आदेश के खिलाफ अधिकारी ने हाईकोर्ट में याचिका दायर की थी, जिसको खारिज करते हुए हाईकोर्ट ने यह कहा है कि 26 जनवरी 2001 को कानून लागू हुआ है। इसके बाद तीसरा बच्चा हुआ तो सिविल सेवा अधिनियम 1961 के तहत सरकारी नौकरी के लिए अयोग्य माना जाएगा, लिहाजा आप नौकरी के लिए योग्य नहीं हैं, उन्हें अयोग्य करार दिया गया है। पूरा मामला क्या है ये आपको बताते हैं। साल 2009 में व्यापम के माध्यम से आयोजित सहायक बीज प्रमाणन अधिकारी की परीक्षा युवक लक्ष्मण सिंह बघेल ने दी थी और इनका मेरिट लिस्ट में सातवां नाम आया था। खास बात यह है कि फॉर्म जमा करने के दौरान 30 जून 2009 को अधिकारी बघेल के दो बच्चे थे। वहीं 20 नवंबर को अधिकारी बघेल के घर तीसरे बच्चे का जन्म हुआ। विभाग द्वारा ज्वाइनिंग के वक्त उन्होंने तीसरे बच्चे की बात छुपा ली थी, लेकिन आगे जब मूल निवासी प्रमाण पत्र और राशन कार्ड में तीसरी संतान की जानकारी सामने आई तब उन्हें नौकरी में अयोग्य करार दिया गया, जिसके खिलाफ उन्होंने हाईकोर्ट में याचिका दायर की थी, लेकिन वहाँ से भी उनकी उस याचिका को खारिज कर दिया गया है। Madhya Pradesh सिविल सेवा अधिनियम 1961 के तहत जिनके तीसरे बच्चे का जन्म 26 जनवरी 2001 के बाद हुआ है, उनको सरकारी नौकरी नहीं मिल सकती। महिला हो या पुरुष, दोनों पर ही ये कानून लागू होता है और अगर तीसरा बच्चा होता है तो वो सरकारी नौकरी पाने के लिए अयोग्य होंगे। जब से उत्तर प्रदेश में जनसंख्या नियंत्रण कानून लाने के बाद सामने आई है, योगी सरकार इस कानून को लाने जा रही है, उसके बाद Madhya Pradesh में भी इसकी चर्चाएँ अब तेज हो गई हैं। बढ़ते हमारी आज की आखिरी खबर की ओर, जो रीवा से है। Madhya Pradesh के उमरिया जिले के मानपुर में पदस्थ सहायक भू सर्वेक्षण अधिकारी के यहाँ रीवा लोकायुक्त की टीम ने दबिश दी। 25 सदस्यीय टीम ने यहाँ पर दबिश दी है। भू सर्वेक्षण अधिकारी मुनेंद्र कुमार दुबे करोड़ों का यहाँ पर आसामी निकला। आय से अधिक संपत्ति की शिकायत मिली थी, जिसके बाद लोकायुक्त की टीम उनके घर पर पहुँची। अधिकारी के तीन ठिकानों पर लोकायुक्त पुलिस ने छापा मारा है और यहाँ से एक किलो सोने की ईंट, तीन लाख कैश, साठ लाख की एफडी सहित छह दशमलव सात सात करोड़ की संपत्ति मिली है। छह करोड़ से ज़्यादा की संपत्ति अधिकारी की मिली है। ये कार्यवाही रीवा, भोपाल और शहडोल शहर में बुधवार की शाम सुबह पाँच बजे से चल रही है और छह करोड़ से ज़्यादा की संपत्ति का आसामी भू सर्वेक्षण अधिकारी निकला है और लगातार कार्यवाही देर शाम तक जारी रही है। आय से अधिक संपत्ति का मामला उजागर हुआ है। शिकायत मिली थी आय से अधिक की संपत्ति का, जिसके खिलाफ कार्यवाही दर्ज कर शिकायत दर्ज कर लोकायुक्त की टीम उनके घर पहुँची और दबिश दी। 35 साल की नौकरी में 70 लाख की सैलरी है, लेकिन 6 करोड़ से ज़्यादा की संपत्ति अधिकारी के घर से मिली है और आगे की कार्यवाही अब इस पूरे मामले में जारी है। आज की चार बड़ी खबरें, तमाम खबरों के लिए देखते रहिए Vindhya टाइम्स। बहुत बहुत धन्यवाद।